कहानी की शुरुवात में हम पीटर को देखते हैं जो कि अपने पैरेंट्स मारक और केरल के साथ रहता है पीटर के पैरेंट्स बहुत ज़्यादा ओवर केरिंग हैं वो पीटर को कभी भी अकेला नहीं छोड़ते और उसे दोस्त बनाने से भी मना करते हैं यही कारणे की करता है तब उसे वहाँ पर कोई भी नजर नहीं आता पीटर को लग रहा था कि यह सब सैद उसकी इमेजिनेशन है वो इस बारे में सोची रहा होता है कि तभी उसे दिवार के पीछे से किसी के नौक करने की आवाज सुनाई देती है जब पीटर अपनी मौम केरल को दिवा को सुला देती है और वहाँ से चली जाती है अगले दिन पीटर के स्कूल में एक सबस्टिट्यूट टीचर आती है जिसका नाम था मिस डिवाइन डिवाइन पीटर से उसके दोस्तों के बारे में पूंचती है पीटर उसे बताता है कि उसका कोई भी दोस्त नहीं है अब य रोग उसे मना कर देते हैं मार्क उसे बताता है कि आज इसे तकरीबन दो साल पहले एक लड़की ट्री को ट्रीट करने के लिए बाहर निकली थी लेकिन तब से वो गायब है और आज तक कभी घर नहीं लोटी हम नहीं चाते कि तुम्हारे साथ भी कुछ ऐसा हो इसलिए हम तुम्हें बाहर जाने की पर्मीशन नहीं दे सकते रात की समय जब पीटर सोने के लिए कमरे में आता है तब उसे एक क्रीपी बोई सुनाई देती है जिससे वो काफी डर जाता है पीटर के चिल आने की आवाज सुनकर मार्क भी वहाँ पर आ जाता है जब पीटर मार्क को उस बोईस के बारे में बताता है तब वो वॉल से कान लगा कर उस बोईस को सुनने की कोशिश करता है जो हर रात सोते समय पीटर को सुनाई देती है लेकिन उसे कुछ भी सुनाई नहीं देता मार्क पीटर से कहता है ये सब चूहे हैं जो तुम्हारे कमरे में इधर से उध भागते रहते हैं अभी तुम जाकर सोजाओ हम कल सुबह इसका इलाज करेंगे अगले दिन मार्क जल्दी उठकर पीटर के कमरे में डेर सारी चुहें मारने की दवा रख देता है ताकि सभी चुहें मर जाएं और आवा जाना बंध हो जाएं अगले दिन जब पीटर स्कूल जाता है तब वो अपने कमरे की एक ड्रोइंग बनाता है जिसमें उसने किसी को हेल्प मांगते हुए दिखाया था डिवाइन को पीटर की ड्रोइंग थोड़ी अजीव लगती है इसलिए ओभी ना कुछ सोचे समझे पीटर के घर आ जाती है और केरल को उसकी वो ड्रोइं जब पीटर अपने कमरे में सो रहा होता है तब उसे एक लड़की की बॉइस सुनाई देती है पीटर को लग रहा था कि ये सबसाध उसकी इमैजिनेशन है इसलिए वो उसे यहां से जाने के लिए कहता है वो बॉइस उससे कहती है मैं तुम्हारी इमैजिनेशन नहीं बलक करता है अगले दिन जब पीटर स्कूल आता है तब वो एक फंपकिन पर एक ड्रोइंग बनाता है जो देखने में बहुत खूब सूरत थी मिस डिवाइन को ड्रोइंग काफी पसंद आती है और वो पीटर की खूब तारीफ करती है लेकिन ब्रायन को ये सब पसंद नहीं आता इसलिए वो स्कूल से निकलते समय पीटर को बली करता है और उसके कद्दो को भी फोड़ देता है रात को जब पीटर सेरा से इस इंसिडेंट को लेकर डिसकस करता है तब सैरा उसे मोटिबेट करती है और उसे रिवेंज लेने के लिए कहती है अगले दिन जब पीटर जिसके चलते उसकी दोनों टांगे तूट जाती हैं। जब मार्क और कैरल को इस बात का पता चलता है कि पीटर ने अपने क्लासमेट को मारा है जिसके लिए उसे स्कूल से एक्सपल कर दिया गया है। तब वो दोनों पीटर पर काफी गुस्सा होते हैं और उसे एक ही होती है। उसे लग रहा था कि पीटर सायद किसी खतरे में है इसलिए उसके टेस्ट पर अपना नंबर लिख देती है और उसे लेकर पीटर के घर आ जाती है। मार्क डिवाइन को घर के अंदर इंवाइट करता है लेकिन डिवाइन काफी डर जाती है क्योंकि उसके हाथ में धेड़ सारा खून लगा हुआ था। मार्क उससे कहता है मैं कुछ काम कर रहा था मगर ध्यान भटक जाने की वजह से मुझे चोट लग गई। साम को कैरल पीटर के लिए कुछ कुकीज बनाती है और उसे खाने के लिए देती है। मार्क पीटर से कहता है मैंने तुम्हारा स्कूल छुड़वा दिया है और आज के बाद तुम्हारी मा एक अच्छी टीचर है और वो तुम्हें घर पर ही पढ़ाएंगी। रात को जब पीटर सोने के लिए कमरे में आता है तब उसे सेरा की बॉइस सुनाई देती है और वो उसे अपने सामने आने के लिए कहता है। अगर तुमने मुझे देख लिया तो तुम डर जाओगे और तुम हम दोनों को पकड़वा दोगे। और मैंने एक लड़की से हेल्प भी मांगी थी मगर मॉम डैड ने उसे मार कर उसे गारडन में ही दफना दिया और मुझे हमेशा हमेशा के लिए इस संधेरे कमरे में बंद कर दिया। जब उनका मन तुम से भर जाएगा तब वो तुम्हारे साथ भी ऐसा ही करेंगे। अगर तुम्हें मुझे पर यकीन नहीं है तो तुम गारडन में जाकर देख सकते हो। पीटर को अब धीरे धीरे सेरा की बातों पर यकीन होने लगा था। इसलिए वो सेरा की बताई हुई जगह पर जाकर खोधता है जहां पर उसे एक कंकाल मिलता है। पीटर समझ चुका था कि जल्दी उसके मौम डैड उसे भी मार डालेंगे। इसलिए वो जल्दी से कंकाल को मिट्टी में दफना देता है और सेरा के पास आकर उससे हेल्प मांगता है सेरा पीटर से कहती है मुझे कमरे में कैद करके रखा गया है इसलिए मैं चाहकर भी तुम्हारी मदद नहीं कर सकती लेकिन अगर तुम्हें यहां से बाहर निकलना है तो तुम्हें मॉम डैड को मारना होगा यही एक रास्ता है जिससे हम दोनों यहां से जिन्दा बाहर निकल सकते हैं पीटर सेरा से promise करता है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो उसे यहां से बाहर जरूर निकालेगा क्योंकि पीटरा भी काफी छोटा था और उसे इस काम के लिए किसी की जरूरत थी इसलिए वो Miss Divine के पास call करता है मगर इससे पहले कि वो कुछ बोल पाता कैरल उसे देख लेती है और फोन कट कर देती है वो पीटर की इस हरकत से काफी गुस्सा होती है और उसे समझाने की कोशिस करती है लेकिन तभी उसकी नजर वॉल पर जाती है जिसमें एक होल था कैरल समझ चुकी थी कि पीटर हर दिन सेरा से बाते करता है इसलिए वो उससे सेरा के बारे में पूँचती है लेकिन पीटर उसे कुछ नहीं बताता वो पीटर से कहती है अब काफी देर हो चुकी है अब आगे जो कुछ तुम्हारे साथ होगा उसके जिम्मेदार तुम खुद होगे ऐसा कहकर वो वहाँ से चली जाती है साम को जब मारक घर आता है तब कैरल उसे सारी बात बता देती है लेकिन पीटर चुपके से उन दोनों की सारी बाते सुन लेता है अगले दिन जब पीटर उठता है तब मारक उसे लेकर गार्डन में आता है जहां वो पीटर से सड़े हुए पंपकिन्स को दफनाने की बात करता है पीटर को लग रहा था कि उसके मोम डैड उसे मारक और उसे भी यही दफना देंगे इसलिए वो उन्हें मारने का प्लान बनाता है और रात के खाने में जहर मिला देता है मारक जब खाने को टेश्ट करता है तब वो समझ जाता है कि इसमें जहर मिलाया गया है वो पीटर का गला पकड़ लेता है लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कर पाता वो अचानक से नीचे गिड़ जाता है और उसकी देथ हो जाती है कैरल एंबुलेंस को कॉल करने की कोसिस करती है मगर पीटर ने पहले सही फोन की केबल को काट दिया था इसलिए वो एंबुलेंस को कॉल नहीं कर पाती कैरल काफी गुसे में थी इसलिए वो एक नाइफ लेकर पीटर को मारने की कोसिस करती है लेकिन पीटर उसे सेडियों से धक्का दे देता है जिसके चलते वो नाइफ उसे ही लग जाता है और उसकी भी देथ हो जाती है केरल के मरते ही पीटर उससे सारी कीज ले लेता है और सेरा को आजाद कर देता है वो देखता है कि सेरा अब एक मॉंस्टर बन चुकी है यही नहीं उसने उसका इस्तेमाल किया ताकि वो मॉम डैड से अपना रिवेंज ले सके इससे पहले कि वो उसे मार डाले वो जल्दी से आकर अपने बैडरूम में छिप जाता है अब हम ब्रायन को देखते हैं जो पीट को नुकसान पहुंचाएं सेरा एक एक करके उन सब को मार डालती है वो पीटर को पकड़कर बेस्मेंट में लोग कर देती है ताकि वो भी ऐसा ही फील करे जैसा कि इतने सालों तक उसने फील किया था अब हम डिवाइन को देखते हैं जो पीटर की हेल्प करने के लिए उसक चारों तरफ धूनने लगती है जब पीटर को इस बात का पता चलता है कि डिवाइन उसे यहाँ पर बचाने के लिए आई है तब वो उसे यहाँ से भागने के लिए कहता है लेकिन डिवाइन उसकी जरा भी नहीं सुनती और वॉल तोड़कर उसे बाहर निकाल लेती है इस उसे मारने की कोशिस करती है लेकिन इस से पहले कि वो डिवाइन को मार डाले पीटर उसके बालों को खींचते हुए बेसमेंट से बाहर आ जाता है डिवाइन सेरा पर हमला करके उसे बुरी तरह इंजर्ड कर देती है और दोबारा से उसे बेसमेंट में लोग कर देती है से लोकर के डिवाइन के साथ घर से बाहर आ जाता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है